नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
टीका बनाने वाली सभी कंपनियों के साथ बातचीत कर रहा है भारत, स्वास्थ्य मंत्रालय। स्वास्थ्य मंत्रालय ने मंगलवार को कहा है कि कोविड 19 का टीका उपलब्ध कराने को लेकर राष्ट्रीय विशेषज्ञ समूह की सभी घरेलू और विदेशी टीका निर्माताओं के साथ बातचीत चल रही है। एक दिन पहले ही दवा कंपनी फाइजर और बायोएनटेक एसई ने कोरोना वायरस से संभावित टीके के नब्बे प्रतिशत तक असरदार होने की घोषणा की थी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड के सभी जिलों में सर्दी ने दस्तक दे दी है। लगभग सभी जिलों के न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की गिरावट देखने को मिल रही है। मौसम विभाग के द्वारा जारी अगले पाँच दिनों के मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि मंगलवार से राज्य में पूर्वैया हवा चलेगी। हवा की रफ्तार कम होने की संभावना है, मगर इससे अगले तीन से चार दिनों में लगातार दो से तीन डिग्री न्यूनतम तापमान में इजाफा होगा। इस दौरान आसमान साफ और मौसम शुष्क बना रहेगा। दुमका बेरमो सीट पर गठबंधन की जीत। झारखंड की दो सीटों पर हुए उपचुनाव महागठबंधन को जीत हासिल हुई है। बेरमो में कांग्रेस प्रत्याशी कुमार जयमंगल अपने पिता की विरासत बचाने में कायम हो गए हैं। दूसरी ओर दुमका में मुख्यमंत्री के हेमंत सोरेन के भाई बसंत सोरेन ने पूर्व मंत्री लुइस मरांडी को पराजित कर दिया है। बता दें, जयमंगल ने योगेश्वर महतो को चौदह हजार से भी अधिक वोटों से हराया है। वहीं झामुमो के बसंत सोरेन ने लुइस मरांडी को छह हजार से अधिक वोटों से हराया है। छठ पर्व बाद नए सिलेबस के आधार पर जैक जारी करेगा मॉडल प्रश्न पत्र। संशोधित सिलेबस जारी होने के बाद अब झारखंड एकेडमिक काउंसिल मॉडल प्रश्न पत्र जारी करने को लेकर जुट गया है। बता दें, छठ पर्व के बाद मॉडल प्रश्न पत्र जारी कर दिया जाएगा। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को देखते हुए नवंबर माह के अंत में इसे हर हाल में जारी कर दिया जाएगा ताकि विद्यार्थियों को बोर्ड परीक्षा की तैयारी में सहूलियत हो सके। छात्र जैक के वेबसाइट पर इसे देख सकते हैं। प्रश्न अपलोड करने के चार से पाँच दिनों के बाद प्रश्नों के उत्तर को भी जारी कर दिया जाएगा। दीपावली और काली पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी। कोरोना वायरस संक्रमण के मद्देनजर झारखंड की हेमंत सरकार ने दीपावली और काली पूजा को लेकर गाइडलाइन जारी की है। मंगलवार को जारी गाइडलाइन में स्पष्ट रूप से सार्वजनिक स्थानों पर पटाखा जलाने पर बैन लगा दी गई है। बता दें, इस दीपावली को लेकर सार्वजनिक स्थानों पर पटाखा नहीं फोड़े जाएंगे। वहीं लोगों को अपने घरों में शर्त के साथ पटाखा जलाने को कहा गया है। दीपावली को देखते हुए सरकार फिलहाल नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के निर्देशों का अध्ययन कर रही है। झारखंड में भी केवल ग्रीन पटाखे जलाने की अनुमति मिल सकती है। इसके अलावा काली पूजा में बड़े पंडाल बनाने पर रोक लगा दी है। पूजा के दौरान एक साथ पंद्रह व्यक्ति से अधिक पूजा पंडाल में नहीं रह सकते हैं। इस संबंध में राज्य के मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने आदेश जारी किया है।
शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का हुआ लंग्स ट्रांसप्लांट। चेन्नई के Mahatma Gandhi medical college and research centre में भर्ती सूबे के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो का मंगलवार को लंग्स ट्रांसप्लांट किया गया। बता दें, दिन के डेढ़ बजे शुरू हुआ ऑपरेशन रात के साढ़े नौ बजे समाप्त हुआ। शिक्षा मंत्री के बेटे अखिलेश महतो उर्फ राजू ने यह जानकारी दी है। बच्चों के नामांकन का 25 नवंबर से होगा हाउस होल्ड सर्वे। राज्य के सरकारी स्कूलों में बच्चों के नामांकन का स्कूल और हाउस होल्ड सर्वे किया जाएगा। 25 नवंबर से सर्वे की शुरुआत होगी जो 8 दिसंबर तक चलेगी। इसके बाद जिलों द्वारा 23 दिसंबर तक राज्य मुख्यालय में इसकी रिपोर्ट सौंपनी होगी। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने इसका शेड्यूल जारी कर दिया है। बता दें, इस सर्वे में 2020-21 के शैक्षणिक सत्र में नामांकन की जांच की जाएगी। इसमें देखा जाएगा कि शैक्षणिक सत्र 2019-20 में जो बच्चे नामांकित थे उन्हें वर्तमान शैक्षणिक सत्र में नामांकन लिया है या नहीं। एक महीना से ज़्यादा दिनों के लिए ड्रॉप आउट है तो उन्हें ड्रॉप आउट माना जाएगा। रेलवे ने दीपावली व छठ पर रांची से चलाई 35 स्पेशल ट्रेन। रांची रेल मंडल यात्रियों की सुविधा को देखते हुए 35 स्पेशल ट्रेनें चला रहा है। इन सभी ट्रेनों में आने और जाने के लिए आरक्षण शुरू है। बता दें, यात्री हटिया, रांची, मुरी और रेलवे के अन्य पीआरएस काउंटर या वेबसाइट के माध्यम से आरक्षण करा सकते हैं। ये सभी ट्रेनें पूर्णतः आरक्षित हैं। यात्री आरक्षित टिकटों के माध्यम से ही इन ट्रेनों में यात्रा कर सकते हैं। 35 ट्रेनों के चलने पर रेल यात्रियों ने रेलवे की सराहना की है। किसानों की आय बढ़ाने के लिए नई योजना पर होगा काम। राज्य में कृषकों की आमदनी एवं कृषि उत्पादन बढ़ाने को लेकर राज्य सरकार नई योजना पर काम कर रही है। कृषि विभाग ने सभी जिलों से पाँच वर्षों का एक्शन प्लान मांगा है, जिसका अध्ययन कर उस पर काम किया जाएगा। साथ ही सरकार पूर्व में सौंपी गई टी नंद कुमार समिति की कार्य योजना पर काम करेगी। बता दें, टी नंद कुमार समिति द्वारा 2017 में रिपोर्ट सौंपी गई थी, जिसमें तीन वर्षों की समेकित कार्य योजना में 2020 तक सिंचाई क्षमता को उपयोग आठ लाख हेक्टेयर तक पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया था। कृषि मंत्री बादल ने बताया कि किसानों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार हर स्तर पर काम कर रही है। हर जरूरी कदम उठाए जा रहे हैं। किसानों को अधिक से अधिक लाभ मिल सके, इसको लेकर वे बेहतर से बेहतर एक्शन प्लान पर काम कर रहे हैं। प्रशिक्षण पूरा नहीं होने से लटकी 6000 पुलिस पदाधिकारियों की प्रोन्नति। प्रशिक्षण पूरा नहीं होने के कारण राज्य में 6000 पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की प्रोन्नति लटकी हुई है। इसका असर पुलिसिंग पर पड़ रहा है। इसे देखते हुए डीजीपी ने गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के प्रधान सचिव से पत्राचार किया है कि पुलिसकर्मियों का प्रशिक्षण शीघ्र शुरू किया जाए। यह भी बताया है कि 30 नवंबर के बाद राज्य के विभिन्न पुलिस प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण शुरू करने पर विचार किया जा सकता है।
झारखंड में दो सौ बावन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से इकतीस, चतरा दो, देवघर बारह, धनबाद बत्तीस, Dumka एक, पूर्वी सिंहभूम छत्तीस, गढ़वा दस, गिरिडीह चार, गोड्डा दो, गुमला छः, हजारीबाग आठ, जामताड़ा एक, खूंटी तीन, कोडरमा दो, लातेहार पाँच, लोहरदगा ग्यारह, पलामू दस, रामगढ़ बारह, रांची तैंतालीस, साहिबगंज तीन, सरायकेला खरसावां चार, सिमडेगा दो व पश्चिमी सिंहभूम से बारह मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चार हज़ार नौ सौ चालीस है, जबकि निन्यानवे हज़ार नौ सौ अठासी लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ दस की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छियासी लाख चौंतीस हज़ार तीन सौ इकतालीस है, जबकि अस्सी लाख दस हज़ार छः सौ अंठानवे लोग स्वस्थ हुए और एक लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ इक्यासी की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस तैंतालीस हज़ार तीन सौ ग्यारह मिले हैं, जबकि तिरपन हज़ार चार सौ तिरानवे लोग स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में इस समय एक्टिव केस चार लाख चौरानवे हज़ार एक सौ चौरासी है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस चार हज़ार बयालीस है। मंत्री रामेश्वर उरांव और सांसद सुनील कोरोना पॉजिटिव। राज्य के वित्त और खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बुखार आने के कारण उन्होंने कोरोना जांच कराई थी, जिसमें उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वे रांची के मेडिका अस्पताल में भर्ती हो गए हैं। वहीं चतरा से लोकसभा सदस्य सुनील कुमार सिंह भी कोरोना संक्रमित हो गए हैं। सांसद ने मंगलवार को चतरा में लक्षण दिखाई देने के बाद कोरोना जांच कराई थी, जिसमें पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई। इसके बाद वे रांची वापस लौटकर अपने आवास में ही आइसोलेट हो गए हैं। बता दें, आजसू के अध्यक्ष व विधायक सुदेश कुमार महतो की रिपोर्ट निगेटिव आई है। पाँच नवंबर को वे दोबारा कोरोना संक्रमित पाए गए थे। इसके बाद वे अपने आवास पर ही आइसोलेट में थे। झारखंड में 10 लाख आबादी पर छियानवे हज़ार तीन सौ पंद्रह की हुई संक्रमण जांच। झारखंड में 10 लाख की आबादी पर कुल छियानवे हज़ार तीन सौ पंद्रह लोगों की कोरोना जांच हो चुकी है। आबादी के अनुसार कोरोना जांच के मामले में झारखंड राष्ट्रीय औसत से काफी आगे है। बता दें, पूरे देश में इतनी आबादी पर अठासी हज़ार तैंतीस की ही कोरोना जांच हुई है। सिमडेगा में पच्चीस हजार किसानों का पंजीयन कराना लक्ष्य। एसी सिमडेगा अपर समाहर्ता अमरेंद्र कुमार सिंह की अध्यक्षता में धान अधिप्राप्ति योजना से संबंधित बैठक की गई। बैठक में अधिक से अधिक किसानों के पंजीकरण पर चर्चा की गई। सभी प्रखंडों के अधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि इस बार धान की फसल कई गुना अच्छी हुई है। इससे स्पष्ट है कि अधिक से अधिक किसान धान देना चाहेंगे। सभी अंचलाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि विहित प्रपत्र में आवेदन प्राप्त करेंगे। बता दें, 25 नवंबर 2020 तक तिथि निर्धारित की गई है। 25 नवंबर तक आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। इन किसानों का ई उपार्जन पोर्टल पर एंट्री की जाएगी। वर्तमान में इक्कीस सौ इक्कीस किसान पंजीकृत हैं। जिला के लक्ष्य के अनुसार पच्चीस हजार किसानों को पंजीकृत करना है। विशेष सत्र के दौरान बसंत सोरेन और जयमंगल लेंगे शपथ। झारखंड विधानसभा के उपचुनाव में नवनिर्वाचित दोनों विधायक झामुमो के बसंत सोरेन और कांग्रेस के कुमार जयमंगल उर्फ अनूप सिंह बुधवार को विशेष सत्र के दौरान शपथ लेंगे। बता दें, बसंत सोरेन Dumka से और कुमार जयमंगल उर्फ अनूप सिंह बेरमो से नवनिर्वाचित हुए हैं। विशेष सत्र के दौरान दोनों विधायकों को विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो शपथ दिलाएंगे।
नए शिक्षा नीति से सरपंच प्रतिनिधियों को अवगत कराएँगे उपायुक्त। नई शिक्षा नीति के प्रावधानों से पंचायत प्रतिनिधियों को अवगत कराया जाएगा ताकि शिक्षा के विकास में उनकी भागीदारी सुनिश्चित हो सके। पंचायती राज के तीनों स्तरों, जिला परिषद, पंचायत समिति तथा ग्राम पंचायत के प्रतिनिधियों को न केवल नीति के प्रावधानों की प्रति भेजी जाएगी, बल्कि उन्हें इससे अवगत कराने के लिए कार्यक्रम भी आयोजित किए जाएँगे। आदिवासी सरना धर्म कोड का प्रस्ताव कैबिनेट से पारित। झारखंड कैबिनेट ने आदिवासी सरना धर्म कोड का कॉलम जनगणना में सम्मिलित करने को लेकर तैयार प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसके बाद यह प्रस्ताव 11 नवंबर को बुलाए गए विशेष सत्र के दौरान विधानसभा को पारित कराया जाएगा। बता दें, यहाँ से प्रस्ताव को केंद्र सरकार के पास भेजा जाएगा। झारखंड में लंबे समय से सरना धर्म कोड को लेकर आंदोलन चलते रहे हैं और विभिन्न स्तरों पर राजनीतिक दलों ने भी इस मुद्दे को सहमति दी है। कैबिनेट के फैसलों की जानकारी प्रधान सचिव अजय कुमार सिंह और राजीव अरुण एक्का ने दी है। कक्षा नौवीं से बारहवीं तक के छात्र बताएँगे उन्हें कौन सी पुस्तकें पढ़नी है। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग सभी शिक्षकों और नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों से राय लेगा कि कौन सी पुस्तकें उन्हें पढ़नी है। छात्र खुद ही इसका चयन करेंगे। इससे पढ़ाई के प्रति छात्रों की रुचि बढ़ेगी। बता दें, प्रत्येक विषय की पुस्तकों पर बच्चों की राय मिलने के बाद ही बच्चों के लिए पुस्तकें स्कूलों की लाइब्रेरी में उपलब्ध कराई जा सकेगी, जहां बच्चे पढ़ाई कर सकेंगे। धनबाद में ई समाधान पोर्टल शुरू, पहला शिकायतकर्ता रीमा देवी। कलियासोल के मुगमा स्टेशन रोड निवासी रीमा देवी ने अपनी समस्या मंगलवार को ई समाधान पोर्टल पर दर्ज कराई है। बता दें, उनकी जमीन पर कोई कब्जा कर लिया है और उसे मुक्त करवाने की गुहार लगाई है। शिकायत दर्ज करने की नई व्यवस्था में रीमा देवी पहली महिला है। बता दें, मंगलवार दिन 11 बजे उनकी शिकायत पोर्टल में आई है। संक्रमण पर शोध शुरू। धनबाद के केंदुआ वार्ड नंबर 12 में 300 पर होगा सर्वे। कोरोना संक्रमण को देखते हुए Indian Council of Medical Research ने झारखंड के तीन जिलों में एक बार फिर सर्वे शुरू कर दिया है। धनबाद के वार्ड नंबर 12 केंदुआडीह में असलम एरिया में रहने वाले 300 लोगों को सर्वे के लिए चिन्हित किया गया है। आईसीएमआर की विशेष टीम इन लोगों को एक्सरे जांच सहित अन्य जांच करेंगी। झारखंड में 2043 दरोगा के थानेदार बनने का रास्ता साफ। राज्य में 2018 में बहाल दरोगा रैंक के अफसरों के थानेदार बनने का रास्ता अब साफ हो गया है। आईजी प्रिया दुबे ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। इससे पुलिस को अनुसंधान और लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति संभालने के लिए अलग अलग अवसर मिल जाएँगे। बता दें, 2043 दरोगा में से अधिकांश लोगों की ट्रेनिंग एक ग्यारह महीने से अधिक पूरी हो चुकी है। सिर्फ सात ऐसे पुलिसकर्मी बचे हैं जिनका प्रशिक्षण पूरा नहीं हुआ है।
रामगढ़ में गंगा उत्सव के तहत 18 प्रतिभागी हुए पुरस्कृत। गंगा उत्सव के मौके पर आयोजित चित्रांकन, निबंधन लेखन तथा स्लोगन लेखन प्रतियोगिता में बेहतर प्रदर्शन करने वाले 18 प्रतिभागियों को मंगलवार की शाम जिला समाहरणालय के सभागार में आयोजित समारोह में डीसी संदीप सिंह व डीडीसी नागेंद्र कुमार सिंह ने प्रशस्ति पत्र व मेडल देकर सम्मानित किया है। गठबंधन की जीत पर भाजपा ने उम्मीदवारों को दी बधाई। प्रदेश भाजपा ने दुमका और बेरमो से जीते उम्मीदवारों को बधाई दी है। पार्टी के प्रमुख नेताओं ने कहा कि वे जनादेश का सम्मान करते हैं। हालांकि यह भी जोड़ा कि उनके वोट बढ़े हैं और जीत के अंतर में कमी आई है। भाजपा के नेता इसे लेकर जल्द ही आत्ममंथन कर सकते हैं। हार के कारणों की समीक्षा के लिए बैठक बुलाई जा सकती है। अगले तीस सालों तक महागठबंधन की होगी सरकार, बादल। झामुमो उम्मीदवार बसंत सोरेन को बधाई देने पहुंचे सूबे कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि दुमका और बेरमो की जनता ने हेमंत सरकार पर भरोसा कर जनता ने जीत दिलाई है। हेमंत आने वाले दिनों में संताल परगना सहित पूरे राज्य का विकास के लिए प्रतिबद्ध होंगे। यह महागठबंधन की सरकार पाँच साल तक नहीं, अगले तीस साल तक जनता के आशीर्वाद से सरकार बनी रहेगी। कोरोना से बचाव के लिए एहतियात बरतने की आवश्यकता, पलामू डीसी। जागरूकता रथ पलामू वासियों को कोविड 19 से बचाव करेगा। प्रखंड क्षेत्रों के गांव-गांव में जिला प्रशासन का रथ पहुंचेगा और ध्वनि विस्तारक यंत्र एवं पैम्पलेट हैंडबिल के माध्यम आमजनों को कोविड 19 से बचाव एवं एहतियात बरतने सहित अन्य संदेश देगा, ताकि लोगों को जागरूकता आए और पलामू कोविड 19 मुक्त जिला बने। इसे लेकर मंगलवार को कोविड 19 उचित व्यवहार परिवर्तन रथ को रवाना किया गया। बता दें, उपायुक्त शशि रंजन ने समाहरणालय परिसर से हरी झंडी दिखाकर रथ को रवाना किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों से शेयर करें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव अवश्य दें। Thank you.